अब नया किस्सा हो जाए भाई कोई बढ़िया वाला।
एक जे हॉरर करके अलग टर्म है जापान के जैसे एनिमे है ना वैसे ही जापान में जे हॉरर कहते हैं। अब वो जे हॉरर की स्पेशलिटी क्या है कि कोई भी जापान की कहानी या हॉरर टेल होता है ना वो ऐसा होता है कि आपके घर में ही आपके साथ हो सकता है। इतना रिलेटेबल बनाते हैं वो इसलिए इतना क्रीप आउट करती हैं। ग्रज हो गया द रिंग हो गई ये सब मूवीज इतनी इसलिए ज़्यादा पॉपुलर हैं कि ऐसे ही बनाते हैं वो कि ऐसा लगे देखने वाले को कि आप ही के साथ हो रहा है ये। और उनके किस्से कहानियां भी ना बिल्कुल वैसे ही हैं।
और उसमें वो आवाज़ भी जो निकालता है ना भूत वो भी एक अलग होती है ऐसे कि ऐसा भी नहीं हो जैसे हिंदी सिनेमा में तो चिल्लाते हैं।
कैसे चिल्लाते करके दिखा।
ये आवाज़ निकाल रही है आते हुए।
इसी आवाज़ में बोलेगा कैसे?
बोलता ही नहीं है बस यही आवाज़ निकलती है जैसे जब भी पास आ रहा है हाँ।
इसमें भूत आ गया।
वहाँ तो एक बड़ा सा क्रीपी सा लेजेंड है सुकिमा ओना का जापान का। तो दो दो लेजेंड है इनफैक्ट मैं दोनों सुनाता हूँ तुम्हें। तो <coughs> सुकिमा ओना क्या करती है? सुकिमा ओनो सुकिमा ओना का मतलब होता है जापानीज में the girl in the gaps मतलब कि वो क्रैक्स में रहती है।
अच्छा।
दीवारों के क्रैक में अलमारियों के क्रैक में जहाँ पे भी गैप है विंडो के गैप में वो कहते हैं वो स्पिरिट वहाँ रहती है। और वो कंटिन्यूसली आपको किसी भी गैप से देखती रहती है।
अच्छा।
और कहते हैं कि अगर सुकिमा ओना का साया चढ़ गया आप पर तो वो आपको लेके ही जाएगी अपनी दुनिया में।
अच्छा।
और एक ऐसी कहानी है एक बंदे के साथ हुआ था ये और बंदा ना नया नया शिफ्ट हुआ था। अब उसे ऐसा लगने लगा था कि कोई उसे ना कंटिन्यूअसली देख रहा है। तो वो उसे लगता था कि मतलब उसे आंखें दिख रही हैं बेसिकली अलग अलग गैप से ना कोई दिख रहा है छोटा छोटा सा के देख रहा है। तो वो पागल सा हो गया वो जाके पर्दे के पीछे पर्दे के गैप जितने हैं अलमारियों के जितने हैंडल हैं जो दरवाजे के नीचे की स्पेस है मतलब जैसे अगर दरवाजे के नीचे का गैप होता है ना सब जगह टेपिंग करने लगा। पूरा पूरा घर उसने टेप कर दिया कि मुझे कोई देख रहा है। ठीक है? ऐसे पागल सा हो गया वो। बहुत दिनों तक ऑफिस नहीं गया वो। तो उसके ऑफिस वाले आए कि भाई तुझे क्या हो गया? ये क्या कर रहा है तू? तो वो कहता है कि वो मुझे आने नहीं देगी। अगर मैं घर से बाहर चला गया तो वो मुझे अपने साथ ले जाएगी और मुझे मार देगी। ये बोल रहा है वो अपने ऑफिस वालों को। ऑफिस वाले कह रहे हैं क्या बोल रहे है तू? कह रहे हैं वो गैप्स में रहती है वो क्रैक्स में रहती है। अगर तुम्हें यकीन नहीं हो रहा तो मेरे कमरे में जाओ मेरी जो ड्रेसिंग टेबल है उसके पीछे की दीवार में एक क्रैक है वहाँ पे देखो जाके वो वहीं होगी। और डरते हुए घबराए हुए कह रहा है वो। वो लोग जाते हैं वो देखते हैं कि पाँच सेंटीमीटर के गैप से दो आंखें उन्हें देख रही हैं।
ये क्या बकचोद दिया भाई?
और वो वहाँ से निकलते हैं, जल्दी से जल्दी निकलते हैं और ये जो बंदा है, इसामू नाम था इसका, ये उस दिन के बाद से दिखता नहीं है कहीं। वो घर खाली है, कहाँ गया वो, लापता हो गया।
भाई मतलब ले ही गई इसका मतलब जैसे आपने बोला।
भाई तो ये real है जैसे इंडिया में ये पिशाचो और इनके नाम होते हैं वैसे ही वहां पे ये है।
ये real है। ये real लेजेंड है सोकिमा ओना का। लोग डरते हैं, बहुत सारे घर में देखोगे लोगों ने टेप कर रखे हैं गैप्स को,
ओ
कैसे क्रैक्स खुले नहीं छोड़ते हैं वो। ये ये माना जाता है। ऐसी एक बहुत ही क्रेजी स्टोरी है टेके टेके की,
टेके टेके भी वहां का भूत है।
वहाँ का जापानीज लेजेंड है। तो वो भी मैं बताता हूँ कि क्या
आप इन्हें लेजेंड क्यों कह रहे हो?
लेजेंड का क्या सीन है ये?
यार ये लेजेंड,
ये कोई वहां के विराट कोहली है कौन है ये?
कोहली है। यार लेजेंड है एम एस धोनी यार।
वहां के भूत लेजेंड है।
अरे जैसे ये लेजेंड्स इन द सेंस कि
कोई वहाँ की वहाँ का फ़ेमस किस्से को वही कह देते हैं कि ये अर्बन लेजेंड
लेजेंड है, अर्बन लेजेंड है। जैसे अब अपना दिल्ली की प्याज वाली चुड़ैल हो गई, मंकी मैन हो गया, ये यहाँ के लेजेंड है।
अच्छा। ये यहाँ के लेजेंड है।
ये स्त्री हो गया, नालेबा जो ओरिजिनल स्टोरी है स्त्री की, वो। तो ये सब
मतलब बहुतों में भी लेजेंड रहे हैं।
जिसके बारे में इतना बोल दिया जाए वो लेजेंड बन गया ना।
चर्चा हाँ।
बहुत के रोनाल्डो है ये।
तो क्या कह रहा है इस लेजेंड ने ऐसा जो ये लेजेंड बन गया।
ठीक है ठीक है।
ठीक है ठीक है। तो टेके टेके में क्या हुआ था कि एक कहानी बताता हूँ मैं तुम्हें उसकी।
ठीक है ठीक है।
ठीक है ठीक है।
तो अ, एक बंदा है, बंदा था, तो वो स्कूल से टीनेजर आदमी। अब वो स्कूल से जब भी वापस जा रहा था ना, तो उसे घर की खिड़की से एक लड़की दिखती थी जो उसे देखे जा रही है अच्छे से, मतलब कुछ कांटेक्ट हो रहा है, कुछ केमिस्ट्री बन रही है दोनों में। वो रोज़ जा रहा है, रोज़ देखता है वो खिड़की पे वो बंदी है और उसे देख रही है। एक दिन वो डिसाइड करता है कि चलो मैं ऊपर जाऊंगा आज उस घर में अंदर। वो जाता है घर के अंदर, पहले तो वो दिखती नहीं है कहीं उसे, फिर वो फाइनली वहाँ एक कमरे में पहुँचता है। उसे दिखता है कि वो जो लड़की है वो है तो खिड़की पर, लेकिन सिर्फ उसकी आधी बॉडी है,
पैर नहीं है मतलब।
उसके हाँ नीचे का कुछ भी हिस्सा है ही नहीं। और वो लड़की जैसे उसे देखती है, वो लड़की उसकी तरफ ऐसे क्रॉल करते हुए आती है और उससे पूछती है मेरी बाकी की बॉडी कहाँ है, मुझे बॉडी बताइए कहाँ है मेरी बॉडी। और वो सिर्फ धड़ चल रहा है।
सिर्फ़ धड़ चल रहा है।
और वो ऐसा भागता है वहाँ से कि भाई ये क्या ये क्या चक्कर है, ये तो बहुत ही क्रीपी है और ये सब है। और वो ना जब चलती है, हाथों के बल चलती है तो उसकी आवाज़ आती है एक टेके टेके करते, इसलिए उसे टेके टेके बोला जाता है।
हाथों से आवाज़ आती है।
हाथों से चलती है वो, हाथों से ऐसे टेके टेके करके एक आवाज़ आती है, साउंड आती है।
मतलब साउंड वैसा।
तो
तो वो तो लकड़ी पे चल रही है उसकी आवाज़ है फिर तो।
तो उसी से ही नाम रख दिया ना उसने।
तो उसका उसका कहते हैं कि वो एक टीनेज लड़की थी जिसको बुली करा जाता था स्कूल में बहुत ज़्यादा। और एक और जापान में बहुत ज़्यादा कल्चर है ट्रेनें पकड़ने का इधर उधर। तो शाम को एक बार जा रही थी वो घर वापस तो उसे स्कूल के लौंडे मिले तो स्कूल के लोग उसका मजाक उड़ाने लगे बहुत ज़्यादा और उन्होंने धक्का दे दिया उसे वहीं पे और धक्का ऐसे मजाक में दिया उसे और चले गए वहाँ से वो। उसे धक्का पटरी पे दिया था उन्होंने और पटरी पे उसका पैर फंस गया। और ट्रेन आई, ट्रेन ने आर पार हो गई उसके, दो हिस्सों में बांट दिया उसे। और कहते हैं कि बड़े देर तक उसकी जान थी उसके अंदर, फड़ फड़फड़ा रही थी और वो कह रही थी कि कोई मेरी हेल्प कर दो, कोई मेरी हेल्प कर दो। अब वो ऐसे कहते हैं अभी भी वो भटकती है वहीं पे आसपास उस एरिया में और अपनी आधी बॉडी ढूंढ रही है वो कि कहाँ है और नहीं मिलती उसे तो लोगों की आधी बॉडी कर देती है वो, कर देती है वो।
कर देती है। वो लड़का बच गया लेकिन।
ओ यार।
लेकिन ऐसे बहुत सारे ऐसे बहुत सारे लोग एक नाइन्टीज़ के टाइम पे आधी कटी हुई बॉडी मिली है उनकी जापान।
ओ।
अच्छा real है real में।
बहुत real में real में।
इसकी वो भी है क्या जैसे न्यूज़पेपर कटिंग में कि होता है कि?
बिल्कुल होगा बिल्कुल होगा ये। ये बिल्कुल होगा मतलब लोगों ने इसका टेके टेके की वजह से और एक और है कोची साके ओना करके इन दोनों की वजह से आ, स्कूल के बाद घर से बाहर नहीं निकलने देते थे लोग अपने बच्चों को। जैसे यहाँ पे यार कोची साके ओना भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा लेजेंड है जापान का।
कोची साके होना क्या है ये?
उसमें क्या होता है कि आ, एक बंदी है मास्क लगा के घूमती है वो। पहले कोरोना से पहले मास्क लगाना अजीब होता था तो वो मास्क लगा के घूमती थी और अगर और यहाँ का ना हिस्सा उसका बहुत सुंदर होता था। जैसे हम देखते हैं ना कुछ कुछ लड़कियाँ कि हाँ ये मास्क के पीछे कैसे होगा वैसा हम सोचते हैं।
हाँ।
तो वैसा सही इतनी सुंदर थी वो। अब आ, वो जाके लोगों से पूछती थी कि क्या मैं सुंदर हूँ? ठीक है मास्क पहना हुआ है उसने। अगर तुम हाँ बोलोगे तो वो अपना मास्क उतारेगी। अब उसके मास्क में ना यहाँ से यहाँ कटा हुआ है उसका पूरा स्लिट है माउथ ऐसे यहाँ पे। तो वो फिर पूछेगी क्या अभी भी मैं सुंदर हूँ?
अगर तुम हाँ कह दोगे तो वो कैची होती है उसके पास एक बहुत बड़ी सी, वो उस कैंची से तुम्हें भी काट देगी ऐसे कि तुम्हें भी फिर मैं वैसा ही कर देती हूँ। और अगर तुम ना बोलोगे तो वो कैंची से वैसी मार देती है तुम्हें।
मतलब अगर तुम्हारे पास आ गई तो तो तुम गए।
जबड़ा काट देगी।
तो तुम गए, तो तुम गए।
गए।
और इसलिए लोगों को, बच्चों को निकलते नहीं थे एक टाइम पे, बाहर नहीं निकलते थे, बिल्कुल गलियों में ऐसे घूमते थे। क्या जाता था कि उसका पति एक समुराई वॉरियर था और वो जब ऐसे लड़ने गया हुआ था तो इसके पीछे से इसका कोई अफेयर हुआ था लड़की का, और बहुत सुंदर थी ये लड़की। तो उस समुराई वॉरियर ने जब वो वापस आया तो उसने इस, क्योंकि सुंदरता का नाश था तो इसने उसका कैंची से वो काट दिया, और तब से इस खून इतना बहा तो मर ही जाते हैं इंसान, तो तब से ये घूमती है।
उसका वो कर।
कोची साके होना बहुत फेमस है, ये बहुत ज़्यादा फेमस है। और इसके एग्जैक्टली हाँ
इनके रीसेंट इंसिडेंट्स भी आते हैं। रीसेंट इंसिडेंट्स भी सुनने को आते हैं।
रिसेंटली अभी कोई ऐसा नहीं सुनने में आया, बट नाइन्टीज़ में बहुत ज़्यादा ज़्यादा पॉपुलर थे ये।
ओके।
घर घर का बच्चा जानता है इस कोची साके ओना के बारे में, और बहुत बहुत बड़ा लेजेंड माना जाता है ये। और इनफैक्ट बहुत सारी डेड बॉडीज ऐसे भी मिली थी कि लोगों के जबड़े पूरे कटे हुए।
भाई अ, हमने जब लास्ट पॉडकास्ट करा था तो आपने अ, एक होटल के बारे में एलिसा लैम की स्टोरी बताई थी। उसमें आपने बताया था कि वो एक गेम खेल रही थी। तो ऐसे बहुत सारे हॉरर गेम्स भी है और मेरे ख्याल से आपके पास उससे रिलेटेड भी कुछ किस्सा है।
एलिवेटर गेम, हाँ, बहुत सारे किस्से हैं यार। मतलब हॉरर गेम्स तो बहुत पॉपुलर हो गए हैं आजकल, मतलब लोग एक्टिवली सर्च कर कर के खेलते हैं। जैसे पहले पहले के टाइम पे हमें वही पता होता था, एक बोर्ड होता था, ओइजा बोर्ड, उससे बुलाने का होता था कि
ब्लडी मैरी पता था।
या ज़्यादा से ज़्यादा ये पता था शीशे के आगे bloody Mary board.
bloody Mary, bloody Mary भी बड़ा वो किस्सा इंटरेस्टिंग है एक, आ, ये ग्लोबली किस्सा हुआ है वाला किस्सा है।
क्या हुआ है?
तो हॉस्टल में तो लड़के रहते थे, एक बार आ, बाहर का है, बाहर का है किस्सा।
ये इंडिया का या बाहर?
तो आ, अब उन्होंने एक दिन ऐसे हॉरर की नाइट कर रहे थे, वो अपना बातें बातें कर रहे थे, तो ब्लडी मैरी की बात उठी। तो उन्होंने कहा चलो आज ट्राई करेंगे ब्लडी मैरी। तो एक ने तो मना कर दिया, भाई मैं नहीं करूँगा, तुझे करना है तू कर। तो वो जाके शीशे के सामने तीन बार बोलाया, bloody Mary bloody Mary bloody Mary, कुछ नहीं हुआ उसके साथ। तो यही एक किस्सा कहानी, मतलब ये गेम है कि आपको शीशे के सामने तीन बार ब्लडी मैरी को बुलाना है और वो आ जाएगी। अब उसने बोला तीन बार, कुछ नहीं हुआ। कह रहा है ठीक है यार, सो गए फिर और क्या। तो अब जब वो सो गया तो उसे पहला सपना आया कि वो आ, कहीं पानी के अंदर है और पानी के अंदर वो निकलने की कोशिश कर रहा है लेकिन निकल नहीं पा रहा है, और पानी के अंदर ही उसे एक औरत टाइप दिख रही है जो उसके पास आ रही है, ठीक है। और जैसे ही वो पास आके हाथ मारती है इसकी नींद खुल जाती है कि कुछ हुआ। ये उस दिन तो चलो जैसे तैसे सो गया। अगले दिन फिर सपना आया ऐसे एक, अगले दिन ये सपना आया कि ये शीशों के किसी उसमें फंस गया है रूम में कमरों में जहाँ चारों तरफ़ शीशे ही शीशे हैं। इसमें उस शीशे में वो अपने आप को जब देख रहा है तो बिल्कुल ऐसे आ, मतलब उसकी आँखों में से खून बह रहा है और उसके ऐसे पूरी बॉडी ना अकड़ रही है। इस टाइप से उसे सपना आया। और उसे उस शीशे में एक ब्लू बेबी भी दिखा, ब्लू कलर का बेबी दिखा जो कहते हैं ब्लडी मैरी का बच्चा था।
अच्छा।
ठीक है? तो अब ये दिखा उसे। अब वो कह रहा है फिर उठ गया वो, कुछ हुआ तो उठ गया वो। अब अपने दोस्त से कह रहा है कि भाई कुछ तो सीन हुआ है, मुझे एक बार ढंग से ब्लडी मैरी को बुलाना पड़ेगा। ब्लडी मैरी को बुलाने का भी रिचुअल होता है एक, कि आपको कैंडल जलानी है, बाकायदा तीन कैंडल जलानी है, उस दो, एक दो चीज़ें और करनी है, उसके बाद आप शीशे में जाके बुलाते हो ब्लडी मैरी को। तो और बिल्कुल अकेले होना चाहिए आपको, ठीक है। तो वो गया, उसने अपना दरवाज़ा बंद किया और उसका दोस्त पास में ही खड़ा था उसके। उसने कहा ब्लडी मैरी तीन बार, bloody Mary bloody Mary bloody Mary. अब एकदम से तो कुछ नहीं हुआ, वो अभी भी शीशे में देख रहा है। अचानक से ना लाइट्स फ्लिकर करने लग जाती हैं और उसकी आंखों से खून बहने लग जाता है, जैसे उसने शीशे में देखा था। हाँ ठीक है, उसकी आंखों में से खून बहने लग जाता है और तभी उसे ब्लडी मैरी एकदम से फ्लैश में दिखती है अपने पीछे और वो चिल्लाने लगता है। अब वो बाहर उसका दोस्त कहता है अरे क्या हो गया, क्या हो गया तुझे? वो कह रही वो यहाँ है, वो यहाँ है, मेरी आंखों में से खून बह रहा है, वो यहाँ आ गई है, मुझे लेने आ गई है, वो प्लीज़ मेरी हेल्प कर। वो कोशिश कर रहा है दरवाज़ा खोलने की, किसी तरह दरवाज़ा खुल जाए, खुल नहीं रहा है। नीचे से वो देख रहा है लाइट फ्लिकर कर रही है, वो कुछ उसकी हेल्प नहीं कर पा रहा है। वो जाके वार्डन को बुला के लाता है कि क्या हुआ है। वार्डन आके जब दरवाज़ा वरवाज़ा खोला जाता है तो उसकी बॉडी डिस्टॉर्टेड होती है, आंखों में खून ऐसे पूरा बना होता है।
मतलब वो ले ही गई उसे।
ले गई।
पर उसे सपने आ रहे थे तो साले को क्या ज़रूरत थी दोबारा बुलाने की उसे ढंग से बुलाना ही पड़ेगा। जब ढंग से नहीं बुलाया तब इतनी फाड़ दी।
हाँ भाई ऐसे ये तो बेकार बात है।
पंगे ले भाई एक आप मेक्सिको का गेम बता रहे थे जिसका इंडियन सा नाम था कुछ उसके बारे में बताओ ना सविता भाभी क्या नाम था?
सभी तो भाभी।
सविता भाभी तो तुम्हारा गेम है।
वो हम सब का गेम है हम सब का गेम है।
वो हर इंडियन का गेम है।
तो ये ये किस्सा है सारा सरिता,
सारा सरिता।
सारा सरिता कर
ये दो बहनें हैं एक
सरिता भाभी।
भाभी नहीं है इसमें, दो टीनेज की लड़कियां हैं, दो टीनेज लड़कियां हैं, बहनें थीं।
अच्छा।
और कहते थे कि उनका उनके स्कूल में ना बाथरूम में वुमेन्स टॉयलेट में मर्डर हो गया था उन दोनों का।
अच्छा।
तो अब वो कहते हैं कि आप सारा सरिता को बुला सकते हो, उनसे बात कर सकते हो।
अच्छा।
तो आपको एक कॉइन चाहिए होता है, दो कॉइन्स चाहिए होते हैं, ठीक है, उसको गेम को खेलने के लिए। बड़ा सिंपल सा गेम है। तो आप उस कॉइन को उछालते हो, मतलब दो लोग में होता है ये गेम, इससे ज़्यादा नहीं। दो लोग बैठे हैं आमने सामने, एक एक कॉइन दोनों के पास है, दोनों उछालते हैं और बोलते हैं कि सारा सरिता आर you there, ठीक है। तो अगर दो हेड्स आ गए इसका मतलब होता है येस, दो टेल्स आए तो नो, और अगर बीच का है हंग हुआ है तो आपको होता है वापस से आपको घुमाना है सिक्का, मतलब मे बी टाइप वाला सीन है वो। तो अब क्या होता है कि आप उनसे सवाल पूछते हो। पहला सवाल आप ये पूछोगे, Sara Sarita have you been murdered, आपका मर्डर हुआ है तो दो हेड्स आ जाएंगे। अगर कुछ और तुमने अपनी लाइफ से पूछा तो वो येस और नो बता देती हैं। अब लेकिन इस इसमें ना एक ट्विस्ट है गेम में कि आप उस गेम को एंड करने से पहले आपको उनकी परमिशन लेनी पड़ती है कि Sara Sarita can we end this game. अगर जब तक वो दो हेड्स नहीं आते आपको करते रहना है, और अगर आपने वो गेम बीच में छोड़ दिया तो आपको मार दिया जाएगा।
वो स्टक हो गई यहीं पे आप फिर तुम्हारे साथ रहेंगे वो।
वो साथ रहेंगी, वो वो ले जाएंगे तुम्हें।
या ले जाएँगी।
अरे तेरी।
वो ऐसे इनफैक्ट एक दो केसेस भी आए हैं जो वुमेन्स वॉशरूम में जहाँ पे दो लोगों की लाशें मिली हैं, अ, सारा सरिता गेम खेल रहे थे वो।
मतलब ये है कि अगर हेड्स हेड्स आना शुरू हो गया या तो हेड्स हेड्स आएगा हेड या फिर टेल टेल आएगा। हेड टेल्स नहीं आएँगे हाँ।
मतलब येस और नो है।
हेड और टेल्स नहीं आएँगे अब अगर एक बार वो आ गई।
हाँ, मतलब एक बार आ गई हेड और टेल्स भी आ सकते हैं, लेकिन आपको घुमाना पड़ेगा बार बार।
बार बार।
मतलब है तो वैसे लॉजिक इसका ऐसा समझ में नहीं आता, लेकिन
यही लॉजिक है अगर वो अगर उस तुमने बोला कि क्या तुम यहाँ पे हो फिर तुमने टॉस किया हेड्स हेड्स आएगा मतलब वो यहाँ पे है।
यहाँ पे हैं।
उसके बाद हेड्स हेड्स आएगा या टेल टेल्स आएगा कॉम्बिनेशन नहीं आएगा।
तो इसका कोई ऐसे बुरा किस्सा भी किसी ने ट्राई किया और उसके साथ कुछ हुआ हो?
हाँ, ये एक मतलब ऑनलाइन तुम्हें मिलेंगे किस्से जहाँ पे रिपोर्ट्स आई हैं कि लोग मतलब एक दो लोग गर्ल्स वॉशरूम में मरे हुए मिले हैं जो सारा सरिता गेम अटेम्प्ट कर रहे थे,
अच्छा।
जिन्होंने मतलब तीन दिन पहले या चार दिन पहले से गेम खेला हो।
ओ भाई।
तो ये सारा किस्सा है सारा सरिता का। वो लगता तो बिल्कुल इंडियन है कि इंडियन ही होगा कुछ, लेकिन है ये मैक्सिको का ओरिजिन गेम। तो यार ऐसी हॉरर गेम्स तो बड़े पॉपुलर हो रहे हैं आजकल। एक रीसेंट हॉरर गेम बहुत पॉपुलर हो गया है, बाथ गेम करके है वो, वो भी जापान का लेजेंड है।
अच्छा क्या होता है भाई इसमें?
तो इसमें ना क्या होता है कि आप एक भूत को बुलाते हो जो बाथ टब में मरा था, ठीक है, दारुमा सेन नाम है उस भूत का, ठीक है।
अच्छा।
तो इस इस गेम को खेलने का रिचुअल ये है कि आपको बाथ टब चाहिए होता है एक। और जापान में बहुत ज़्यादा मतलब हर हर घर में एक बाथ टब है लगभग लगभग। तो आप जाते हो, बाट लाइटें सारी ऑफ करके आप बाथ टब में बैठते हो, नहाते हो, सारे कपड़े उतार के आपको नहाना है और बाल धोते समय आपको दारुमा सेन को बुलाना है। दारुमा सेन, दारुमा सेन, दारुमा सेन, ऐसे आवाज़ लगानी है दारुमा सेन को। तो और आंखें बंद करके करना है, ठीक है? आपको आंखें खोलनी नहीं है। आपको सडनली फील होगा कि कोई आपके सामने आके खड़ा है और वो गिरा है बाथटब में नल के ऊपर, टैप के ऊपर, और उसकी नल से आंख फूटी है, ठीक है? ये सब फील होगा आपको, लेकिन आपको आंख नहीं खोलनी है अपनी यहाँ पे। फिर उसके बाद पानी में ना आपको ऐसा लगेगा कोई आपको आ, पकड़ रहा है, लेकिन अगेन आपको फिर से आंख नहीं खोलनी है अपनी। और उसके बाद आपको वहाँ से आ, उठ के बाहर जाना है कमरे से, उसके बाद आप आंख खोलोगे, ठीक है?
अच्छा आंख बंद में ही कमरे से बाहर जाना है।
हाँ, वो आपका रिस्क,
गिर विर गए तो वो आपका रिस्क
और खुल गई तो?
तो वो भी आपका रिस्क है।
वो आपका वो आपका रिस्क है, वो कभी छोड़ेगी नहीं आपको, आपका पीछा नहीं छोड़ेगी कभी, ऐसा माना जाता है।
ले जाएगा।
तो एक जापान की लड़की ने गेम ट्राई किया था, उसने पूरा ये किस्सा ना अपनी एक डायरी एंट्री में लिखा था, तो वो बाद में डायरी एंट्री पता लगी तो सब ये बाहर आया, बट वो ऐसे ही खेल रही थी ये हॉन्टेड बाथ गेम। उसने पूरे पूरा ये सब किया, दारुमा सेन को बुलाया, आ, उसके बाद जब वो कमरे से बाहर आ गई तब उसे लगा सब नॉर्मल है, कुछ ऐसा हुआ होगा, कुछ शायद ऐसे फील हुआ होगा प्रेजेंस, बट वो शायद पानी का उसे लगा कि ये सब हुआ होगा, जो आवाज़ हुई शायद कुछ होगा, लेकिन उसने कहा ये सब चलता है, देखते हैं क्या होता है आगे क्या होता है। तो अब वो बाहर जा रही है, अब वो जब भी मतलब वो सो गई उस रात, अगली रात जब वो उठी, अग, अगली सुबह जब वो उठी तो उसे ना हर जगह ऐसा लग रहा है कि कोई एक आंख वाली औरत उसे देखे जा रही है, जिसकी एक आंख फूटी हुई है, ठीक है, और वो हर जगह उसे ना दिखे जा रही है बार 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 बार। अब वो थोड़ी सी पगलाने लगी इस चीज़ से। उस दिन छुट्टी थी उसकी, तो उसकी मॉम उसे ग्रॉसरी स्टोर ले गई, तो वो ग्रॉसरी स्टोर लेके गई उसे, तो उसने आ, कुछ सामान पकड़ रखा था अपने हाथ में। अचानक से मॉम ने उसे बुलाया, मॉम की तरफ उसने देखा और जब वापस देखा तो उसके हाथ में वो सामान नहीं था, उसकी कटी हुई मुंडी थी,
अरे तेरी।
ठीक है। तो उसके हाथ से वो सामान मतलब वो छूट गया नीचे, फिर देखा तो सामान था फिर से। तो अभी ऐसे ना इसे पागल कर रही थी इस लड़की को कि कहाँ कहाँ ये बार बार आ रही है, दारुमा सेन दिख रही है, दिखे जा रही है, और मतलब ये गाड़ी में बैठ के जा रही है तो इसे दिख रहा है कि वो साथ साथ चलती जा रही है, दारुमा सेन मतलब हवा वही गाड़ी की स्पीड पे साथ साथ चल रही है, जहाँ ये जा रही है वहाँ ऐसे दारुमा सेन दिख रही है, ठीक है। अब उसने देखा कि इस इससे बाहर कैसे निकला जाए इस गेम को एंड करना है। तो किट्टा कर तो ऐसा है कि जब भी दारुमा सेन आपको दिखेगी आपको उसके सामने किट्टा बोलना है। तो अभी क्या है एग्जैक्टली वो पता नहीं है लेकिन ऐसा है। तो अब जब भी वो किट्टा बोलने के लिए शुरू ही करती थी वो गायब हो जाती थी उसके सामने से वो आ ही नहीं रही है उसके सामने बार बार और उसने और देखा कि कैसे इसे एंड करा जाए गेम। तो उसने कहा आपको वापस से बाथ टब में जाके रात जिस टाइम पे थे तो आपको और 24 घंटे में आपको ख़त्म भी करना है गेम वरना वो रह जाएगी हमेशा के लिए। तो उस बंदी ने बाथ टब में पानी भरा और वापस से उसे बुलाने का ट्राई किया। ठीक है? वो आई लेकिन वो फिर से उसके कट किट्टा बोलने से पहले गायब हो गई। अब वो बहुत परेशान हो गई है वो और वो ना मतलब बिल्कुल ऐसा होता है ना कि तुम तुम कोई साया है तुम पे चढ़ के बैठा हुआ है तो तुम कैसे हो जाओगे? तुम एकदम रेस्टलेस हो जाओगे कि हो क्या रहा है और ऐसे हैवी हैवी लगेगा तुम्हें पूरे टाइम।
सही बात है।
तो उसे हैवी लग रहा है वो उसके पेरेंट्स देख रहे हैं कि क्या हो रहा है ऐसे तो उसके पेरेंट्स उसे सुला देते हैं और उसके पेरेंट्स उसे गोली दे के सुला देते हैं नींद की। अब 24 घंटे बीत जाते हैं। जब उसकी आंख खुलती है तो वो देखती है कि 24 घंटे हो चुके हैं और अब वो उसके सामने दारुमा सेन आ रही है, वो किट्टा बोल रही है, कुछ नहीं हो रहा उसे, मतलब कि अब वो रह गई है उसके सामने। ठीक है? कुछ दिनों बाद, मतलब दो तीन दिन बाद ही उसकी बॉडी बाथ टब में मिलती है पड़ी हुई उस लड़की की।
ओ
वो बाथ टब में मर जाती है और ये सब उसकी डायरी में उसने लिखा होता है जो उसके पेरेंट्स पढ़ते हैं कैसा हुआ है। वो बात गेम खेल रही थी। तो ऐसा भी सीन है भाई, मतलब
पर उसने आग भी नहीं खोली फिर भी उसके पीछे पड़ गई ये उसके साथ अलग हुआ।
चौबीस घंटे ऊपर हो गए ना वो वापस नहीं।
नहीं मतलब जैसे उसने वो
वो चौबीस घंटे से पहले वापस नहीं भेज पाई ना, उसे एंड नहीं कर पाई गेम। और ऐसे मतलब जैसे हम अभी शुरू में भी बात कर रहे थे इस पॉडकास्ट की कि आप किसी को इनवाइट करते हो, अगर वो इनविटेशन आपने दे दिया तो उसके हाथ में।
तो फिर तो उसके हाथ में।
हाँ कब जाए? भाई अलग ही गेम है यार ये तो।
ये भी बहुत पॉपुलर हो रहा है आजकल।
और भी कोई गेम है भाई?
एक और गेम है बड़ा पॉपुलर है, वो भी चार्ली चार्ली करके है।
अच्छा।
तो चार्ली चार्ली एक कहते हैं बच्चे की आत्मा थी, बच्चे की बच्चा था जो मर गया था, चार्ली नाम का। तो कहते हैं बहुत ही वो अगेन वो भी बहुत ही सिंपल सा सेटअप बनाया हुआ है कि आपको दो पेंसिल चाहिए उसके लिए और येस नो येस नो ऐसे डायगनली नो और येस आना है और पेंसिल आपको ऐसे रखनी है इस फॉर्म में। तो फिर आप उसको लाइटें वाइटें ऑफ करके मोमबत्तियां जला के आप उसे बुलाते हो चार्ली को कि Charlie Charlie are you there. तो अगर पेंसिल घूमेंगी तो डायगनली येस पे आ जाएंगी पूरी। ये येस और नो इस इस तरीके का होता है, इसका पेपर पे बिछा के कर सकते हो।
हाँ।
तो ऐसे ही बाहर की किस्सा है अगेन कि हॉस्टल में ही होते हैं ये सब किस्से ज़्यादातर। तो चार लोग खेल रहे थे ये गेम, चारों कॉर्नर पे बैठे हुए थे। उनमें से एक कह रहा था कि क्या तुम फालतूगिरी कर रहे हो, मुझे नहीं खेलना है सब। वो कह रहा है अरे खेलना खेलना मज़ा आएगा। तो अब उन्होंने कहा Charlie Charlie are you there? तो पहले तो कुछ नहीं हुआ, फिर दोबारा पूछा तो फिर कुछ हुआ नहीं, फिर पेंसिल ना ऐसे रोल सी होने लगी वहीं पे पेपर में। फिर उसके बाद उन्होंने फिर से पूछा Charlie Charlie are you there? तो वो येस पे आ गई। तो ठीक है, अब लोगों ने अपने अपने सवाल पूछना शुरू कर दिया, वो सवालों का जवाब दे रहा है। अब जो जिसको बंदे को यकीन नहीं हो रहा है वो कह रहा है अभी भी कुछ तो चल रहा है, मुझे लग रहा है मैग्नेट वैग्नेट से तुम कुछ तो कर रहे हो, <coughs> ये बेवकूफ़, मैं बेवकूफ़ नहीं बनने वाला। तो सबके सवाल हो गए, तो इसके ऊपर सवाल आया कि सवाल पूछ ले अपना। तो वो पूछता है चार्ली चार्ली तुम बेवकूफ़ हो गया, आर यू स्टूपिड? तो इस बार पेंसिल हिलती नहीं है और वो लगता है कि देखा ये सब मैं कह ही रहा था, बेकार का गेम है, कुछ नहीं है, ये तुम पागल बना रहे हो मेरा। वो छोड़ देता है, गेम उठ जाता है वो। अब वो जैसे ही उठता है गेम से, लाइट्स फ्लिकर करने लग जाती हैं कमरे की, जो भी मतलब मोमबत्तियाँ जो होती हैं वो जलभुज जलभुज होने लग जाती हैं अपने आप। तो अब अब फटी होती है, अब मोमबत्ती जलभुज होने लग जाती हैं अपने आप।
मोमबत्ती जल बुझ हो जाती है।
तो वो फटती है उसकी कि यार ये क्या हो रहा है। वो अब वो थोड़ा सा सीरियस हो जाता है और एकदम से ना मोमबत्ती फिर बंद हो जाती है। तो कमरे में पूरा अंधेरा है अब, और पूरे अंधेरे हुए कमरे में दो लाल आंखें जलती हुई दिखती हैं बस, वही उसी हाइट पे, मतलब कि एक बच्चे की हाइट पे, ठीक है। अब <coughs> वापस से वो सब कहने लगते हैं Charlie Charlie sorry sorry Charlie Charlie, ये सब वो सब बोलते हैं। वो वापस से तो लाइट जल जाती है आ, कमरे की, और तब वो देखते हैं कि जो बंदा उसका मजाक उड़ा रहा था चार्ली का, उसे फिट्स पड़ रहे हैं बहुत बुरी तरह। और फिर उसे हॉस्पिटल हॉस्पिटल लेके जाया जाता है, वो अल्टीमेटली बच जाता है।
बच जाता है।
लेकिन ये सीन है कि हाँ भैया चार्ली चार्ली का ऐसा मजाक नहीं उड़ाना चाहिए।
चार्ली चार्ली आ जाता है। मैं चाहता हूँ हमारे जो व्यूअर्स देख रहे हैं, अगर आपने भी कोई गेम वेम हॉस्टल में खेला है तो ज़रा कमेंट करो, या आपने इनमें से कोई गेम ट्राई करा है कभी तो ज़रा कमेंट करो, क्योंकि जो आपने पेंसिल वाली बात बताई ना, तो हमारे एक फ्रेंड है, आप उन्हें जानते हो, कैमरा पे नाम नहीं लेंगे, बट उनको किसी ने वीडियो भेजी कि वो ये गेम खेल रहा था, not exactly Charlie Charlie, but किसी स्पिरिट से वो कनेक्ट कर रहा था अपने घर में और पेंसिल हिली थी, और ये यही की बात है।
हाँ।
और इसका सबूत है हमने देखा है।
ये वीडियो हमने देखी है।
हाँ।
हाँ।
हाँ,
अरे बाप रे।
और कोई वो सीन नहीं मैग्नेट है क्या है प्रॉपर हिल रहा है पेन।
तो अब पेन पर उनमें पेंसिल नहीं थी, पेन थे और वैसे ही रखे थे क्रॉस में, और यस नो यस नो पे, और वो भाई
हाँ वो वही होगा, वो चार्ली चार्ली होगा वो।
कहते हैं चार्ली चार्ली का काफ़ी मतलब कंटेंट क्रिएटर्स ने भी इसके ऊपर वीडियोस बनाई हैं और कुछ ना कुछ अजीब सा हुआ है मतलब एग्जैक्टली भूत हुआ है या नहीं हुआ है बट कुछ पैरानॉर्मल या ये सब तो बहुत सारी वीडियोस हैं ऑनलाइन।
पर खैर हम तो यही सजेस्ट करेंगे आप लोगों को कि भाई मत करो ट्राई क्योंकि इन चीज़ों से खेलना ठीक नहीं है।
आपके लिए हम ला रहे हैं बढ़िया बढ़िया बातें, उसे सुनो और मज़े लो। ज़्यादा ट्राई करने के क्यूरियस मत हो, कभी ले।
आपको ट्राई करना है तो हमारे कपड़े ट्राई कर सकते हो इतने बढ़िया कपड़े हैं।
हाँ।
क्यों? भूत से डर नहीं लगता इंसान से लगता है।
जैसे कि हमने पॉडकास्ट के स्टार्टिंग में बताया था, आप ये खरीद सकते हैं भाई जाके हमारी वेबसाइट से realhit store dot com. और अभी हमारे लिए, अभी हमारे पास खास दिव्य भाई के लिए एक,
गिफ्ट हैम्पर है।
अब मिलेगा मुझे मतलब मैंने इतना डरा दिया तुम लोगों को।
बिल्कुल बिल्कुल भाई, आपने इतना बढ़िया कंटेंट हमें दिया है तो आप डिज़र्व करते हो।
अब भाई तुम वहाँ से आए हो हमारे लिए, थोड़ा तो हम भी खर्चा करेंगे ना आपके लिए।
तो भाई ये आ चुका है हैम्पर,
अरे क्या बात है क्या लग रहा है ये तो।
पैकेजिंग भी इसकी।
क्या शानदार यार ये तो बहुत ही बहुत ही मज़ेदार है यार ये।
मैं चाहता हूँ आप इसे खोल के दिखाओ हमारी ऑडियंस,
बढ़िया लग रहा है।
इसे अनबॉक्स कर दो।
बहुत अच्छा लग रहा है। बिल्कुल यार। क्या बात है अरे यार क्या बात है।
दिखाओ ना क्या क्या है जनता को हमारी।
अरे वाह एक बढ़िया कप I am spiritual.
अच्छा इसमें स्पिरिचुअली नहीं इसमें स्पिरिट लिखा हुआ है पहले जो आपका जॉनर है और चुअल।
आ
साथ में मिला के स्पिरिचुअल अलग अलग स्पिरिट
ये ये एक टोट बैग है।
बहुत बढ़िया यार बहुत ही सही। अच्छा खोले?
हुडी खोल लो, हुडी।
रोटी खोलूं?
हाँ हुडी खोल दो।
हुडी खोल के इसकी ज़रा क्वालिटी बताओ कैसी है।
बहुत बढ़िया यार।
हम हम चाहते हैं जब आप अपनी next horror horror story narrate करो तो फिर आप ये पहन के
हाँ।
क्या बात है ये तो बहुत बढ़िया लग रहा है यार। मटेरियल वटीरियल सब काफ़ी बढ़िया लग रहा है इसका।
भाई कर देना इसका प्रमोशन ना अपने इंस्टाग्राम पे।
मैं कर दूंगा। कर दूंगा मैं स्टोरी वोरी डाल दूंगा जो भी तुम्हें चाहिए मुझे बता देना।
पूरा तेरे।
क्या बात है यार बहुत ही सही।
प्रिंट बढ़िया लग रहा है।
बहुत अच्छा लग रहा है प्रिंट। कलर्स वलर्स एकदम निकल के आ रहे हैं बढ़िया।
हमने बात की थी जो आदमी कर रहा है ना मेडिटेशन, इसमें आपका फेस लगवा दें।
एक दिन। एक दिन ऐसे।
तो दोस्तों हम आपसे मिलेंगे नए पॉडकास्ट के साथ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि दिव्य भाई का चैनल है khoonimonday के नाम से, जिस पे हर मंडे एक हॉरर स्टोरी एनिमेटेड फॉर्म में देखने को मिलती है। बहुत ही एंटरटेनिंग होती है। आप उनके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ गोल बटन आ रहा है। साथ ही साथ भाई का एक नया चैनल भी है जिस पे वो क्राइम स्टोरीज डिस्कस करते हैं, खूनी crime stories by Khooni Monday, the crime show.
The crime show by Khooni Monday. The crime show.
और उसका चैनल का गोल बटन भी हम यहाँ लगा रहे हैं। साथ ही साथ इनके इंस्टाग्राम पे शॉर्ट Horror Stories नरेट करते हैं, जिसमें मर्च पहनेंगे, तो <laughs> आप जाके ज़रा वेरीफाई करना कि वो पहन रहे हैं कि नहीं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर इनसे इंस्टाग्राम पे भी जुड़ो। और ऐसे और मज़ेदार पॉडकास्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो इस पॉडकास्ट को। हम मिलेंगे।
और आप अगर पॉडकास्ट करने के शौकीन हो, करना चाहते हो तो हमारा कोर्स भी है जिसमें आप पूरा पॉडकास्ट सीख सकते हो कैसे करते हैं।
वो उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो।
बिल्कुल कर, कर लेंगे वो कर लेंगे पीयूष हो गया वो कर लेंगे
मिलते हैं जी।
चलो मिलते हैं आपसे नए
चलिए।
मिलते हैं जी।
पॉडकास्ट में।
ओके जी
bye bye
Bye bye
bye bye
take care जय बजरंग बली।
जय बजरंग बली।
जय बजरंग बली।